नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी oyster mushroom की खेती कर रहे हैं और अगर उसमें आपको जो है पहली तोड़ाई के बाद कोई दिक्कत आ रही है या आपके मन में सवाल आ रहा है कि जो mushroom का polythene होता है क्या उसे फाड़ना चाहिए पहली तोड़ाई के बाद, या दूसरी फ्लश या तीसरी फ्लश आने में अगर कोई दिक्कत आती है तो उसके लिए क्या करना चाहिए, इस तरह के कोई भी सवाल आपके मन में आ रहे हैं तो सारे सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। तो इसे पूरा सुनिए ताकि आपको पूरी जानकारी हो जाए। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो लोग सवाल करते हैं, मेरे चैनल पे बहुत सारे सवाल आ चुके हैं कि क्या mushroom का जो polythene होता है बैग का, उसे फाड़ना चाहिए। तो मैं आपको क्लियर कर दूँ कि फाड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपने सारे स्टेप्स सही तरीके से फॉलो किए हैं, सारे पैरामीटर जो हम आपको ट्रेनिंग में बताते भी हैं, तो आपको दूसरी तीसरी फ्लश आने में दिक्कत नहीं होगी और न तो mushroom का जो polythene है उसे फाड़ने की ज़रूरत पड़ेगी। दिक्कत तब आती है जब आप कोई लापरवाही करते हैं। कई बार क्या करते हैं लोग, जैसे सपोज पहली तोड़ाई कर लिए, उसके बाद आठ से दस दिन बाद दूसरी फ्लश आती है, उस बीच में जो है फ्रेश एयर देना बंद कर दिए या पानी का स्प्रे सही तरीके से सही समय पे करना बंद कर दिए या उसमें ह्यूमिडिटी ह्यूमिडिटी या टेम्परेचर को मेंटेन करना बंद कर दिए। इसमें कहीं आप लापरवाही करेंगे तो दूसरी फ्लश या तीसरी फ्लश आने में दिक्कत करेगा। जब माइसिलियम रन कर जाता है और उसके बाद आप जब क्रॉपिंग रूम में बैग को रख देते हैं, तब से कंटिन्यू चालीस से पैंतालीस दिन तक आपको टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, हवा, पानी, ये सब चीज़ों का जो है ध्यान रखना है कंटिन्यू, कभी भी उसमें कोई लापरवाही नहीं करनी है। तब जाके आप हर एक पैरामीटर अगर फॉलो करेंगे तो जो दूसरी फ्लश है और तीसरी तीसरी फ्लश है वो आएगी और बहुत ही अच्छा आएगा, mushroom का बैग फाड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। polythene कब फाड़ना पड़ता है उसके लिए एक सिचुएशन है, उसको भी मैं बता दूं। कई बार क्या होता है कि mushroom जो स्पॉन आप डालते हैं mushroom के बैग में, उसका जो माइसिलियम का जाल होता है कई बार बहुत ज़्यादा फैल जाता है। जब पहली बहुत ज़्यादा फैलता है तो पहली जो फ्लश है वो तो आ जाती है, लेकिन दूसरी फ्लश में दिक्कत आती है, चूँकि उसमें जो है आप देखेंगे सफ़ेद सफ़ेद थक्का सा जम जाता है polythene के अंदर, आपको दिख रहा होगा। तो ऐसे केस में कई बार दिक्कत आती है, दूसरी फ्लश नहीं आती है। तो इस सिचुएशन में, सिर्फ इसी सिचुएशन में आपको polythene फाड़ना है, बाकी और किसी केसेस में नहीं। तो ऐसे में आप क्या करेंगे कि polythene को जो है फाड़ के अलग कर दीजिए और जो थक्का बना हुआ है उसको हल्का हल्का खुरोच दीजिए। खुरोच देने से क्या होगा कि उसका जो थक्का बना हुआ था वो जाल टूट जाएगा और उसके बाद उसमें जो है पानी का स्प्रे, हल्का ताज़ा पानी का स्प्रे हल्का सा करिए, टेम्परेचर ह्यूमिडिटी मेंटेन करिए, फ्रेश हवा देते रहिए। आठ से दस दिन जैसे ही बीतेगा तो आप देखेंगे उसमें mushroom निकलेगा। इस तरह से आप जो है ये सिचु ये तभी करना आपको जब ये सिचुएशन आएगी, बाकी ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मैं आपको क्लियरली बता दे रहा हूँ। अब एक पॉइंट इसमें और बता दूं आपको कि दूसरी और तीसरी फ्लश में कैलकुलेशन जो होता है ये आपको पता होना चाहिए। जो oyster mushroom होती है उसमें जो है प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी है फिफ्टी टू हंड्रेड परसेंट होता है। उदाहरण के तौर पर अगर मैं आपको बताऊं तो अगर दस किलो भूसा आपने लिया है तो उसमें से मिनिमम पाँच किलो, मैक्सिमम दस किलो mushroom निकलेगा।
अब मान लीजिए पहली तोड़ाई में आपका जो है फिफ्टी परसेंट प्रोडक्शन हो चुका है, यानी मान लीजिए अगर पाँच किलो mushroom निकलना था, पहली तोड़ाई में दस किलो निकल सॉरी पहली तोड़ाई में ढाई किलो निकल चुका है तो इसका मतलब है कि ढाई किलो और रह गया है तो दूसरी और तीसरी तोड़ाई में जो है वो पूरा आ जाएगा। आप अगर उसको वज़न करेंगे, मिनिमम अगर पाँच किलो निकल गया है, उसके बाद mushroom आना बंद हो गया तो इसका मतलब आप नुकसान में नहीं हैं। उसकी fifty fifty to hundred percent capacity है तो फिफ्टी परसेंट अगर आ चुका है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, उसमें आप प्रॉफिट में रहेंगे। आप कैलकुलेशन करेंगे तो जो इन्वेस्टमेंट आपका होता है उसमें आपको डबल प्रॉफिट करीब होता है, पाँच किलो अगर mushroom निकल गया तो भी। तो ये कैलकुलेशन आपको पता रहना चाहिए। और एक चीज़ बता दूं कि जब भी आप पहली तोड़ाई कर लेते हैं तो आठ से दस दिन बाद दूसरी फ्लश आती है, फिर अगले आठ से दस दिन बाद तीसरी फ्लश आती है। लेकिन इस बीच में अगर आपने टेम्परेचर ह्यूमिडिटी मेंटेन करना बंद कर दिया, फ्रेश एयर देना बंद कर दिया, वाटर देना बंद कर दिया, अगर ऐसा कुछ भी आपने लापरवाही किया तो उसमें जो है नेक्स्ट फ्लश आने में दिक्कत करता है। इन सब चीज़ों पे आपको विशेष तौर से ध्यान रखना है, क्योंकि mushroom नाजुक फसल होता है। इसमें आपको कहीं भी अगर आपने लापरवाही किया तो ये जो है आपका पूरा mushroom ख़राब कर देता है। तो इन इन सारे पैरामीटर को आप फॉलो करिए, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उस पर जानकारी मैं ज़रूर दूंगा वीडियो के माध्यम से। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you so much.